हेलो दोस्तों, आज हम लोग का टॉपिक है रचना के आधार पर शब्द के भेद हम लोग पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं, रचना के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं। कितने होते हैं रचना के आधार पर शब्दों के भेद? दो। पहला क्या होता है? मूल शब्द। मूल शब्द जैसा कि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि मूल, जड़। मूल शब्द, आइए देखते हैं। मूल शब्द शब्दों के मूल रूप होते हैं। इनको अन्य सार्थक खंडों में विभक्त नहीं किया जा सकता। देखिए, मूल शब्द क्या होते हैं? जो मूल शब्द होते हैं वह शब्दों के मूल रूप होते हैं। मतलब कि जहाँ से इसके स्रोत, जहाँ इसकी जड़ है, जो मूल उसका आधार है, तो जो मूल शब्द होते हैं वह उसके मूल रूप से होते हैं। इनका अन्य सार्थक खंडों में और इनका जो अन्य सार्थक खंडों में और विभक्त, जो इनका अर्थ है वास्तव में, उनका खंडन नहीं किया जा सकता, उनको और अलग-अलग विभक्त नहीं किया जा सकता है। जैसे सुंदर, मकान, घर, आम, गधा, पैसा आदि। तो ये जो शब्द हैं, जैसे सुंदर है, इसका जो ये मूल शब्द है, सुंदर ये मूल शब्द है, इससे और सारे शब्द बन सकते हैं, लेकिन इसका जो सुंदर वो मूल शब्द सुंदर है। मकान से और सारे शब्द और भी बन सकते हैं, लेकिन मकान क्या है, मूल शब्द है, ये इसका मूल रूप होता है। प्रत्येक मूल शब्द का अपना एक निश्चित अर्थ होता है। तो याद रखिएगा कि जो मूल शब्द होते हैं, ठीक है, उसका एक अपना एक निश्चित अर्थ होता है, जो मूल अर्थ के नाम से जाना जाता है। जैसे यहाँ पर सुंदर, तो सुंदर जो मूल शब्द है इसका एक अर्थ होता है, मतलब कि ये खूबसूरत है, अच्छा है। मकान मतलब एक घर के बारे में कहा जा रहा है, एक सदन है। आम एक फल का नाम है, ठीक है। गधा एक जानवर का नाम है, ठीक है। ये सब मूल शब्द हैं, ये किसी के लिए प्रयोग किए जाते हैं, इनसे और भी शब्द जुड़कर बन सकते हैं, लेकिन ये जो शब्द हैं ये आपके मूल है। जैसे सुंदर, मकान, घर, आम, ये सब मूल रूप होते हैं। मेज है, कुर्सी है, मकान है, इन सबसे और सारे भी शब्द और इसके इनके कई सारे अर्थ निकलते होंगे, लेकिन इनका मूल रूप आपका एक ही होता है, जिसका और सार्थक शब्दों में और आ, और सार्थक शब्दों में इनका खंडन नहीं हो सकता है। ये देखिए, मूल शब्द में भी आता है रूढ़ शब्द, ठीक है, इसका मूल शब्द में ही आता है एक रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द क्या होता है? देखिए, जब मूल शब्द का प्रयोग अन्य व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होने लगता है, तब उस प्रसंग में इसका अर्थ रूढ़ हो जाता है। यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि जब हम लोग मूल शब्द का प्रयोग किसी व्यक्ति या वस्तु के प्रसंग के अर्थ में किया जाता है तो वह रूढ़ हो जाता है। जैसे हम एग्जाम्पल दे रहे हैं, हिंदी में हम लोग गधा शब्द, हिंदी में जैसे जो गधा शब्द है क्या है, वो एक जानवर को बताता है। जब हम लोग गधा बोलते हैं तो वह एक समझ में आ जाता है कि वह जानवर है। लेकिन जब हम गधा शब्द यदि किसी व्यक्ति को संबोधित करते हैं तो ये सम, इसका अर्थ ये होता है मूर्खता से, तो ये मूर्खता है, यह रूढ़ हो गया है। एक और एग्जाम्पल हम देते हैं कि जैसे हम लोग उल्लू, उल्लू क्या है, एक पक्षी है, ठीक है। ये मूल रूप क्या है इसका कि वह एक पक्षी है, हम लोग पक्षी में जानते हैं। लेकिन हम लोग यदि किसी व्यक्ति के लिए इसका प्रयोग करें कि यह वह उल्लू है, तो ये यहाँ पे जो उल्लू शब्द है ये मूर्खता से उसको प्रदर्शित करता है कि वह व्यक्ति उल्लू है, मूर्ख है। तो यहाँ पे जो मूर्ख शब्द है यह रूढ़ हो गया, ठीक है। हाँ, अब हम आते हैं दूसरा है जो रचना के आधार पर। अब दूसरा क्या है, संयुक्त या यौगिक शब्द। संयुक्त जैसा नाम से स्पष्ट हो रहा है कि कई कई इकाइयों के मेल से जो बनते हैं शब्द, ठीक है, वो संयुक्त होता है। और यौगिक का मतलब भी वही हो, योग। योग मतलब कई शब्द से मिलकर जो योग, जो योग से बनता है। और योग सिर्फ एक इंसान एक से नहीं बनता है, कई सारे इकाइयाँ मिलकर तब वो इकट्ठा होती हैं, एकत्र होती हैं। तो संयुक्त। अब दूसरा क्या है, पहले हम लोगों ने पढ़ा मूल, जो कि मूल रूप का होता है, जिनका सार्थक खंडन नहीं किया जा सकता है। दूसरा है संयुक्त या यौगिक शब्द। अब देखते हैं यौगिक शब्द क्या है। वे शब्द हैं जो एक से अधिक इकाइयों से मिलकर बनते हैं, ठीक है, एक से अधिक इकाइयों से, मतलब कि कई मूल शब्द मिलकर और उनमें कई कई इकाइयाँ मिलकर एक, एक या एक से अधिक इकाइयाँ मिलकर यह संयुक्त या यौगिक शब्द बनाते हैं। संयुक्त शब्द की रचना तीन प्रकार से संभव है। कौन कौन से? पहला देखिए, मूल शब्द प्लस मूल शब्द, मतलब जो दोनों ही मूल शब्द मिलकर एक अलग शब्द बनाए हैं। जैसे घोड़ा, ये मूल शब्द हो गया, सवार भी एक अपने में मूल शब्द है, दोनों मिलकर क्या बने, घुड़सवार। तो ये एक यौगिक शब्द, दो शब्दों से मिलकर यह एक संयुक्त शब्द बन गया। पाठशाला, पाठ एक अलग मूल शब्द प्रदर्शित कर रहा है, शाला एक अलग मूल शब्द है। जब इन दोनों को मिला दिए तो हम लोग का बन गया पाठशाला। दूसरा है मूल शब्द प्लस प्रत्यय। सुंदर हमारा मूल शब्द है और ता क्या है, प्रत्यय, तो इससे क्या बन गया, सुंदरता, ठीक है। तो ये सुंदरता क्या हो गया, एक संयुक्त बन गया, यौगिक शब्द बन गए। धन प्लस वान, धनवान। अब तीसरा है उपसर्ग प्लस मूल शब्द। उपसर्ग में जैसे अन धन पढ़, अनपढ़, तो अन हमारा उपसर्ग हो गया और पढ़ हमारा मूल शब्द, जब ये दोनों मिल गए तो ये अनपढ़, ये संयुक्त शब्द बन गए, एक ये यौगिक शब्द बन गए। बेधन घर बराबर बेघर, ठीक है।
अब हम लोग आते हैं, संयुक्त में ही आते हैं योग रूढ़ शब्द। ऐसे यौगिक शब्द जो किसी एक अर्थ के लिए ऋण हो जाते हैं, योग ऋण कहते हैं। मतलब ऐसे यौगिक शब्द, मान लीजिए दो दो इकाइयों से बनकर एक शब्द बना है, ठीक है, वह यौगिक शब्द हो गया। जब उसका कोई अर्थ ऋण हो जाता है, जब यौगिक शब्द का किसी एक अर्थ में ऋण हो जाता है तो वह योग ऋण कहलाता है। जैसे पंकज, पंकज क्या है? पंकज का अर्थ होता है शंख और कमल। लेकिन जब हम लोग जब हम लोग पंकज का उच्चारण करते हैं तो हम लोग के दिमाग में क्या आ जाता है? एक कमल का रूप प्रदर्शित होता है कि कम, पंकज को हम लोग कमल भी कहते हैं। तो जब हम लोग कमल जब हमारे दिमाग में प्रदर्शित होता है तो वह हमारा योग ऋण हो जाता है। जैसे घर वाला, घर वाला एक शब्द है, ठीक है, लेकिन इसका अर्थ क्या है? किसी घर का स्वामी या पति। लेकिन हम लोग घर वाला जब हम लोग सुनते हैं तो हमारे दिमाग में आ जाता है कि यह किसी के पति के बारे में संबोधित कर रहा है। तो ये हमारा जो पति हम लोग के दिमाग में आया, यह हमारा योग रूढ़ शब्द हो गया। ऐसे ही अक्षर है, अक्षर में अक्षर को का अर्थ शिव होता है, ब्रह्मा होता है, विष्णु होता है, सत्य होता है। लेकिन हम लोग अक्षर को हम लोग क्या समझते हैं? वर्ण। ये किसी वर्ण के बारे में बता रहा है। तो ये जो वर्ण के हमारे दिमाग में आता है वह हमारा क्या हो गया? वह हमारा योग रूढ़ हो गया। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।